नमस्कार साथियों, SANSKRITI IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम चंद्रशेखर है। आज के सेशन में हम लोग अगस्त 2023 में जो भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित टॉपिक करंट में रहे हैं उस पर आधारित प्रश्नों के माध्यम से करंट अफेयर सीरीज में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कौन-कौन से प्रश्न हैं जहां से सवाल बनाए जा सकते हैं, उन्हें आपको ध्यान में रखना चाहिए। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए और विचार किस पर करना है? बेरोजगारी की उच्च दर। दूसरा कह रहा है अपेक्षाकृत कम खुदरा मुद्रास्फीति। तीसरा स्थिर सकल घरेलू उत्पाद समृद्धि दर। चौथा कह रहा है अपेक्षाकृत निम्न ब्याज दरें। अब ये आपसे पूछा जा रहा है कि गोल्डीलॉक्स परिदृश्य की विशेषताएं हैं। आपको ये समझना पड़ेगा कि गोल्डीलॉक्स का मतलब क्या होता है। दरअसल ये ज्योग्राफी से संबंधित अवधारणा है और ज्योग्राफी की अवधारणा ये कहती है कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी की उपस्थिति सूर्य से इतनी दूरी पर है, अर्थात आप ऐसे कह सकते हैं एक ऐसी दूरी पर स्थित है जहां पर सूर्य का बहुत ज़्यादा टेम्परेचर नहीं होता है, इतना टेम्परेचर नहीं होता कि इंसान पापड़ बन जाए, और इतना कम टेम्परेचर भी नहीं होता कि यह यहाँ पर व्यक्ति फ्रीज हो जाएं, या यूँ कह सकते हैं कि बोतल में रखी हुई कोल्ड ड्रिंक के समान हम जम जाएं। तो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि उपयुक्त दशाएं यहाँ पर मौजूद हैं, इस वजह से पृथ्वी पर जीवन संभव हो पा रहा है। उसी विशेषता के बारे में कई बार भारतीय अर्थव्यवस्था से जोड़ करके देखा जाता है और इसको एक संज्ञा के रूप में प्रयोग कर दिया जाता है। यहाँ पर देखें गोल्डीलॉक्स परिदृश्य। अब ये जो आपसे पूछ रहा है गोल्डीलॉक्स परिदृश्य, तो ये कह रहा है बेरोजगारी की उच्च दर। तो गोल्डीलॉक्स तो एक उपयुक्त स्थिति को बता रहा है। तो उपयुक्त स्थिति का सीधा सीधा सा मतलब ये है कि यहाँ पर जो विकास दर है, समृद्धि दर आप ऐसे कह सकते हैं, समृद्धि दर एक स्थिर दर से आगे बढ़ रही है, स्थिर दर है जहाँ पर बेरोजगारी की उच्च दर नहीं होगी, अपेक्षाकृत कम खुदरा मुद्रास्फीति देखने को मिलेगा, स्थिर सकल घरेलू उत्पाद, उत्पाद समृद्धि दर भी देखने को मिलेगा। जो बैंकों से आप ऋण लेते हैं और ऋण लेकर के निवेश करते हैं तो उस पर आपको ब्याज देना होता है, तो ब्याज अपेक्षाकृत कम होता है, तो इस वो उसी स्थिति को संदर्भित कर रहा है। तो इसलिए ये तीनों जो हैं वो सही हैं और ये गोल्डीलॉक्स परिदृश्य को बताता है भारतीय अर्थव्यवस्था या किसी भी अर्थव्यवस्था के संदर्भ में। यहाँ पर देखें कौन-कौन सा सही होगा।
दो, तीन और चार सही होगा। तो यहाँ पर आपका सही विकल्प होगा सी, यानी कि केवल तीन के बारे में आप याद रखेंगे। ठीक है, अब इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। अगस्त 2023 में गोल्डीलॉक्स परिदृश्य समाचारों में रहा। गोल्डीलॉक्स परिदृश्य वही बातें यहाँ पर बताई जा रही हैं। मुद्रास्फीति में वृद्धि कर दे और न ही इतनी कम होती हैं जो स्लो डाउन अर्थात आर्थिक सुस्ती का कारण बने। अगर डिमांड नहीं है तो आर्थिक सुस्ती स्लो डाउन की स्थिति होगी ही। ठीक है, ये क्या बताता है? बेरोजगारी की निम्न दर होगी, स्थिर सकल घरेलू उत्पाद उत्पाद समृद्धि दर होगी, अपेक्षाकृत कम खुदरा मुद्रास्फीति देखने को मिलेंगी, अपेक्षाकृत निम्न ब्याज दरें होंगे। तो इससे संबंधित बातों को आप लोगों ने समझ लिया। अगला प्रश्न क्या कहता है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए कह रहा है, सामान्यतः सख्त मौद्रिक नीति से बेरोजगारी में कमी आती है। और कथन दो कह रहा है, केंद्रीय बैंक सख्त मौद्रिक नीति के तहत ब्याज दरों में वृद्धि करते हैं, जिसका एक उद्देश्य मुद्रास्फीति को नियंत्रित भी करना है। यहाँ पर कहा गया है कि जिसका एक उद्देश्य मुद्रास्फीति को नियंत्रित भी करना है, भी शब्द का इस्तेमाल किया गया है। इसका मतलब ये हुआ कि अन्य भी इसमें उद्देश्य शामिल हैं। ठीक है, अब देख लेते हैं यहाँ पर कहा गया है कि कौन सा एक कथन सही है। सही आपसे पूछा गया है तो बताइए, जो टाइट मौद्रिक नीति है, एक कठोर मौद्रिक, एक को कहते हैं संकुचित मौद्रिक नीति और एक को कहते हैं विस्तारित मौद्रिक नीति। संकुचित मौद्रिक नीति का मतलब ये है कि आप जैसे कठोर मौद्रिक नीति समझते हैं उसी के हिसाब से समझ लेते हैं। जब आरबीआई ब्याज दरों को बढ़ाता है, ठीक है, ब्याज दरों को बढ़ाता है तो बैंकों को भी आरबीआई से ऋण महंगा मिलता है, अर्थात जो बैंक आरबीआई से ऋण ले रहे हैं उस पर ब्याज दर उन्हें ज़्यादा देना पड़ता है, जिसकी वजह से उनकी लागत बढ़ जाती है। और जब आरबीआई से बैंकों को अधिक ब्याज दर पर ऋण मिल रहा है तो बैंक भी अपने ग्राहकों को अधिक ब्याज दर पर ऋण देंगे। जब ऐसी स्थिति उत्पन्न होगी तो व्यक्ति उपभोग और निवेश व्यय दोनों कम कर देगा। इससे अर्थव्यवस्था में तरलता कम होगी और न केवल तरलता कम होगी बल्कि आर्थिक समृद्धि पर भी इसका विपरीत प्रभाव पड़ेगा। आर्थिक समृद्धि दर कम होगी क्योंकि यहाँ पर निवेश कम होगा। ब्याज दर अधिक होने की वजह से हो सकता है कि आप अपनी कार, आप अपने लिए कार खरीदना चाहते हो, आप कार ऋण लेकर के खरीदेंगे, ईएमआई पर लेकर के खरीदेंगे, पता चला कि ब्याज दरें बढ़ी हुई हैं तो आप कार लेना पोस्टपोन कर सकते हैं। एक निवेशक है वो निवेश करना पोस्टपोन कर सकता है। तो अगर एक जो उपभोक्ता है वो उपभोग करने के लिए ऋण नहीं ले रहा है तो यानी डिमांड कम होगी, और डिमांड कम होगी तो उत्पादन भी कम होगा, और मान लीजिए उत्पादन हो भी रहा है तो सेल नहीं होगा, तो निवेश भी कम होगा, और निवेश कम हुआ तो इसका मतलब ये है कि टाइट मौद्रिक नीति या सख्त मौद्रिक नीति का प्रभाव विपरीत देखा जाएगा आर्थिक विकास पर। आर्थिक समृद्धि की बात कर लीजिए, आर्थिक समृद्धि पर उसका विपरीत प्रभाव देखने को मिलेगा। तो सामान्यतः सख्त मौद्रिक नीति से बेरोजगारी में कमी आती है, सख्त मौद्रिक नीति से बेरोजगारी में कमी नहीं आती है बल्कि वृद्धि होती है। ठीक है, केंद्रीय बैंक सख्त मौद्रिक नीति के तहत ब्याज दरों में वृद्धि करते हैं, जिसका एक उद्देश्य मुद्रास्फीति को नियंत्रित करना है। जैसा कि मैंने कहा कि अगर इसको ऐसे समझ लेते हैं, ये आरबीआई है, ठीक है, और आरबीआई से बैंक, बैंक ऋण लेते हैं, तो अगर यहाँ पर ब्याज दर, ठीक है, अधिक होगा तो इनके जो उपभोक्ता हैं बैंक, इसके भी अगर मैं कहूँ कि यहाँ पर ब्याज दर, ब्याज दर अधिक होगा और ब्याज दर अधिक होगा तो इसका मतलब ये है कि आ, जो उपभोग और निवेश व्यय, उपभोग प्लस निवेश व्यय, व्यय ये कम होगा। कम क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पर ऋण की डिमांड भी कम होगी, तो ब्याज दर अधिक, उपभोग और निवेश व्यय में कमी आएगी, और निवेश, उपभोग और निवेश व्यय में कमी के साथ साथ यहाँ पर आप कहेंगे तरलता, तरलता क्या होगी? कम होगी। और जब ऐसी स्थिति आएगी तो यहाँ पर वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन, उत्पादन कम होगा। ठीक है, ये सारी बातें। अगेन आरबीआई, इसके लिए लागत बढ़ी, इनकी लागत बढ़ी, इन्होंने क्या किया, ब्याज दर बढ़ा दिया, उपभोग और निवेश व्यय इसमें कमी आ गई, और कमी आई यानी कि डिमांड कम हुआ, उत्पादन भी कम होगा। और जब उपभोग और निवेश व्यय नहीं हो रहा है, तरलता में कमी आ रही है और यहाँ पर उत्पादन कम हो रहा है। तो यही सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं। देखिए, मुद्रास्फीति को नियंत्रित किया जा रहा है, तो जो यहाँ पर तरलता में कमी आ रही है इसकी बात कही जा रही है कि इसकी वजह से, अर्थात सख्त मौद्रिक नीति के माध्यम से मुद्रास्फीति को नियंत्रित भी किया जाता है। ये बातें आप लोग समझ चुके हैं, यहाँ पर देख लें।
चर्चा में क्यों है? तो वित्त मंत्री के अनुसार मुद्रास्फीति पर अंकुश लगाने के लिए ब्याज दरों में वृद्धि सर्वोत्तम विकल्प नहीं है, बल्कि यह रिकवरी को नुकसान पहुंचा सकती है। रिकवरी को नुकसान, नुकसान पहुंचा सकती है। अगर आपने टाइट मौद्रिक नीति का प्रयोग किया तो इसका मतलब ये हुआ कि तरलता में कमी होगी और तरलता में कमी होने से मांग प्रभावित होगी, और जब वस्तुओं और सेवाओं की डिमांड कम होगी तो प्रोडक्शन नहीं होगा, और प्रोडक्शन नहीं होगा तो इसका सीधा सीधा सा मतलब ये है कि आर्थिक समृद्धि हमारी प्रभावित होगी। मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने में आरबीआई की असमर्थता कहाँ पर दिखाई देती है? तो आपूर्ति मांग में अप्रत्याशित और अल्पकालिक असंतुलन हो जाए। मान लीजिए बहुत छोटे समय में अल्पकालिक अवधि में डिमांड और सप्लाई में अंतर हो जाए, असंतुलन देखने को मिले, तो इसके माध्यम से आरबीआई संतुलित नहीं कर सकती, अर्थात मौद्रिक नीति का प्रयोग करके इसका संतुलन, इसमें, इसके मध्य संतुलन नहीं स्थापित किया जा सकता। असमान मानसून वितरण हो जाए, एक क्षेत्र विशेष में मानसून अच्छा हो, दूसरे क्षेत्र विशेष में भारत के संदर्भ में बात करें वहाँ पर मानसून सही न, न हो। स्वाभाविक सी बात है जिधर मानसून बढ़िया है वहाँ पर उत्पादन बढ़िया होगा। एक क्षेत्र विशेष में मानसून बढ़िया नहीं है तो मानसून समय पर नहीं आया, अगर आया भी तो वहाँ पर अधिक वर्षा हो गई जिससे फसल खराब हो गई, अगर आया कम आया तो भी समस्या है, ठीक है, वर्षा पूरी नहीं हुई, पर्याप्त नहीं हुई जितनी फसल की आवश्यकता है तो भी समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो इसकी वजह से जितनी डिमांड है, पूरे देश के संदर्भ में बात कर लीजिए, जितनी डिमांड है एक क्षेत्र विशेष में ही उत्पादन हो रहा है, तो इसको कैसे आरबीआई संतुलित करेगी। भू राजनीतिक अनिश्चितताओं के कारण भी वस्तुओं की आपूर्ति में बाधा उत्पन्न होती है, और बाधा उत्पन्न होने का अगर आप लोगों को पता होगा तो बॉटलनेक इन्फ्लेशन भी होता है, जिसको कहा जाता है आपूर्ति श्रृंखला बाधित होने की वजह से ये स्थिति देखने को मिलती है। तो जिस तरह से अभी इजराइल और ईरान, अमेरिका, इसको लेकर के अभी हाल फिलहाल की घटना है, ईरान के राष्ट्रपति हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मारे गए और मरने की वजह से टेंशन बनी हुई है। रूस और जो यूक्रेन के मध्य युद्ध, उसकी वजह से भी आपूर्ति श्रृंखला बाधित होती है, उसकी वजह से भी जो मुद्रास्फीति है वो बढ़ती है। तो इन सभी को कैसे नियंत्रित करेगी, तो इस संदर्भ में ये कहा जा रहा है कि मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने में आरबीआई की असमर्थता कहां-कहां पर देखने को मिलती है। इसके साथ-साथ कुछ और बातें, मुद्रा मुद्रास्फीति का नियंत्रण एवं नियमन, ऐसा माना जाता है कि ब्याज दरों में वृद्धि से आर्थिक गतिविधियों में कमी आती है और इससे मुद्रास्फीति में भी गिरावट आती है, ऐसा माना जाता है। ब्याज दरों में कमी से आर्थिक गतिविधियों में वृद्धि होती है, ठीक है। ब्याज दर को आपने कम किया, जैसे थोड़े समय के लिए मान लीजिए रेपो रेट, रेपो रेट, अगर रेपो रेट में कमी की गई, कमी का मतलब ये है कि अब आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध करा रहा है। जो वाणिज्यिक बैंक हैं वो भी कम ब्याज दर पर अपने ग्राहकों को ऋण दे रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ तरलता, ठीक है, तरलता बढ़ जाएगी और तरलता बढ़ने की वजह से उपभोग और निवेश भी बढ़ेगा। तो उपभोग और निवेश जब बढ़ेगी तो इसका मतलब ये हुआ कि आर्थिक समृद्धि दर भी बढ़ेगी। तो ये कहा जा रहा है गतिविधियों में वृद्धि होती है, इससे मुद्रास्फीति में भी बढ़ोतरी होती है। मुद्रास्फीति लक्ष्यीकरण के तहत खुदरा मुद्रास्फीति को कितना बनाए रखना है, तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे फोर प्लस माइनस टू। इसका मतलब ये हुआ कि या तो चार में दो माइनस हो सकता है या चार में दो जुड़ सकता है। तो अधिकतम ये होगा यहाँ छः हो सकता है और न्यूनतम यहाँ दो हो सकता है। तो इसकी बात की जा रही है दो से छः प्रतिशत मुद्रास्फीति लक्ष्यीकरण का सीधा सीधा सा मतलब ये है कि केंद्रीय बैंक की यह नीति है। इसका उद्देश्य ये होता है कि मुद्रास्फीति की मुद्रास्फीति को एक निर्दिष्ट वार्षिक वार्षिक दर पर प्राप्त करना या उस पर बनाए रखना, उसी के अनुरूप जो निर्धारित किया गया है उसी के अनुरूप आरबीआई मौद्रिक नीति का भी प्रयोग करती है। ठीक है, <clears throat> इससे यहाँ पर यदि मौद्रिक नीति को सीमा से ज़्यादा सख्त किया जाता है तो उसका प्रभाव देखने को मिलता है, जैसे जीडीपी में गिरावट गिरावट आ सकती है, क्योंकि जो उत्पादन का मौद्रिक मूल्य होगा उसी से हमारी जीडीपी बढ़ेगी, तो ये भी बेरोजगारी में भी वृद्धि हो सकती है, स्वाभाविक सी बात है। तो जो आपने ऊपर देखा है इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए देखिए सही कौन सा है, ए गलत है किंतु कथन आर सही है, ये दूसरा सही है। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखें। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारतीय एजेंसी मूडीज भारतीय एजेंसी मूडीज क्रेडिट रेटिंग प्रकाशित करती है। ठीक है, यह निवेशकों को तथ्य आधारित निर्णय लेने में मदद करती है। वर्ष 2023 में मूडीज ने भारत की बी ए ए रेटिंग की पुष्टि की है। अब आपसे ये पूछा गया है कौन सा कथन सही है। समझने की बात यह है कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्या होती है। अब एक एग्जाम्पल के जरिए समझिए। जैसे मैं एक छोटे से गांव में रहता हूं, मेरे पड़ोस में एक दुकान है, दुकान वाला मुझे जानता है, मैं हमेशा उसके यहाँ से सामान लेता हूँ, उधार भी लेता हूँ और फिर मैं उसे चुका देता हूँ। चूँकि उस उसको मेरी साख का पता है और उसे ये पता है कि इस व्यक्ति को मैं जानता हूँ, ये मेरा पैसा चुका देगा, यहाँ पर दिक्कत नहीं है। उसी दुकान पर कोई बाहर का व्यक्ति आता है और वो उस दुकानदार से ये कहता है कि मैं आपको पैसे दे दूंगा, आप मुझे उधार सामान दे दो।
अब वो दुकानदार उस व्यक्ति पर विश्वास कैसे करेगा? नहीं कर सकता, क्योंकि उसके बारे में जानता नहीं है, उसके क्रेडिट के बारे में नहीं जानता है, अर्थात चुकाने की फ्रिक्वेंसी के बारे में नहीं जानता। स्वाभाविक सी बात है, ऐसी स्थिति में दुकानदार उसे नहीं देगा। ठीक, अब जो वैश्विक रेटिंग एजेंसियां हैं, वैश्विक रेटिंग एजेंसियां क्या करती हैं कि जो सरकार है या फिर किसी फर्म के बारे में बात कर लीजिए, किसी कंपनी के बारे में बात कर लीजिए, अगर किसी कंपनी को निवेश करना है और निवेश करने के लिए उसे मनी चाहिए, आप ऐसे कह सकते हैं मुद्रा के उपयोग का अधिकार चाहिए, उसे वित्त चाहिए। स्वाभाविक सी बात है कि ऐसी स्थिति में वह अपने शेयर जारी करेगा और शेयर जारी करके मार्केट से पैसा पैसा उठा सकता है, अर्थात उस इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से पैसा जुटा करके अपनी वित्तीय ज़रूरतों को पूरा कर सकता है। लेकिन जो निवेशक है उसका शेयर क्यों खरीदेगा, उस पर विश्वास क्यों करेगा, अगर उसकी क्रेडिट सही नहीं है और क्रेडिट उसकी उसके क्रेडिट की रेटिंग नहीं की गई है, तो स्वाभाविक सी बात है निवेशक नहीं खरीदेगा। तो निवेशक जब भी किसी शेयर को खरीदता है तो वो देखता है कि इस कंपनी के भुगतान का रिकॉर्ड क्या रहा है, अर्थात क्रेडिट का रिकॉर्ड क्या रहा है, उसकी वृद्धि कैसी रही है, इत्यादि इत्यादि बातें देखता है और तब जाकर के शेयर खरीदता है। इसी तरह से जो वैश्विक निवेशक होते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था में निवेश करने से पहले ये देखते हैं कि इसकी रेटिंग कैसी है। बैंकों के संदर्भ में, वित्तीय संस्थानों की बात कर लीजिए, वित्तीय संस्थानों के संदर्भ में, सरकार के संदर्भ में या किसी कंपनी के संदर्भ में देखते हैं, उनकी रेटिंग देखते हैं, तब जाकर के निवेश करते हैं। उसी के संदर्भ में ये बात कही जा रही है। तो ये कहा जा रहा है कि भारतीय एजेंसी मूडीज क्रेडिट रेटिंग प्रकाशित करती है। बताइए, आप लोगों ने ये पढ़ा भी होगा कि जो क्रेडिट रेटिंग किया जाता है, क्या क्रेडिट रेटिंग जो मूडीज है ये भारत की एजेंसी है? भारत की एजेंसी नहीं है। तीन एजेंसियां हैं, मूडीज है, स्टैंडर्ड एंड पुअर है, फिच है, ये ग्लोबल हैं, वैश्विक हैं, भारत की एजेंसी नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि यह भारतीय निवेशकों को तथ्य आधारित निर्णय लेने में मदद करती है। स्वाभाविक सी बात है कि आपके पास आंकड़ा आ गया कि इस कंपनी का, इस वित्तीय संस्थान का, इस सरकार का जो ऋण चुकाने का रिकॉर्ड रहा है वो, अर्थात जो उनकी देयता है वो कैसी रही है, ये समय पर अपनी लाइबिलिटी को पूरा किए हैं या नहीं किए हैं, है ना। तो दूसरा सही है। 2023 में बी ए ए थ्री की रेटिंग की है, यह भी सही है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, अर्थात दो और तीन इसमें सही है।
ठीक है, ये सारी बातें उस रेटिंग एजेंसी के बारे में कहा गया है, सारी बातें जो मैंने आपको बताया। ये देखिए जो रेटिंग है, रेटिंग ऐसे ग्रेड दी जाती है, बी ए ए थ्री यानी कि लोअर मीडियम ग्रेड की रेटिंग की गई है। ठीक है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। ये सारी बातें आप लोगों को, ये जो pdf है ये SANSKRITI IAS का टेलीग्राम चैनल है, उस पर आप लोगों को मिल जाएगा। तो इसके संदर्भ में बात कर लीजिए, जो भारत की रेटिंग एजेंसी है ये है, ये दो भारत की क्रेडिट रेटिंग एजेंसी हैं और ये तीन एस एंड पी अर्थात स्टैंडर्ड एंड पुअर, और ये मूडीज है और फिच है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। बाहर निम्नलिखित कथनों में से सही का चयन कीजिए। ठीक है, पहला कह रहा है, मतलब ये कह रहा है वृद्धिशील नगद नगद आरक्षित अनुपात वैधानिक तरलता अनुपात के समान होता है। ठीक है, वैधानिक तरलता अनुपात के समान होता है। दूसरा, नगद आरक्षित अनुपात में वृद्धि बैंकों के ऋण देने की क्षमता बढ़ा देती है। अब बताइए सी आर आर, ऐसे समझ लीजिए, ये जो वृद्धिशील नगद आरक्षित अनुपात है, इंक्रीमेंटल सी आर आर के बारे में, कैश रिजर्व रेशियो के बारे में बात कर रहा है। ये कह रहा है नगद आरक्षित अनुपात में वृद्धि बैंकों के ऋण देने की क्षमता बढ़ा देती है। तो अगर आरबीआई ने ये कहा है कि बैंक, ठीक है, अब थोड़ी देर के लिए सी आर आर समझ लेते हैं। जो बैंक हैं उनका जो एन डी टी एल होता है, net demand and time liability, ठीक है, उसका कुछ प्रतिशत, जैसे चार दशमलव पाँच प्रतिशत आर बी आई के पास कैश के रूप में जमा रखना पड़ता है। वो इसलिए रखना पड़ता है कि कभी बैंक को ऐसी आवश्यकता पड़े, जैसे आप लोग कोई गाड़ी लेते हैं तो उसका देखते हैं कि सॉकर कैसा है, ठीक है, सॉकर अर्थात शॉक एब्जॉर्बर के रूप में ये बढ़िया है या नहीं, जैसे ब्रेकर पर ये सही काम करेगा या नहीं करेगा, तो उसके लिए व्यवस्था की जाती है किसी भी वाहन में। उसी तरह से आरबीआई क्या करता है कि बैंकों को भी अगर किसी ऐसी वित्तीय स्थिति या वित्तीय आपदा की स्थिति हो तो उस आपदा से, उस वित्तीय स्थिति से निपटने के लिए पहले से कुछ प्रावधान करता है, और उन सभी प्रावधानों में से एक है जिसे कैश रिजर्व रेशियो कहते हैं, हिंदी में नगद आरक्षित अनुपात कहते हैं। अर्थात आरबीआई बैंकों से ये कहता है कि आप मेरे पास कुछ जमा रखो कैश के रूप में, चार दशमलव पाँच प्रतिशत के आसपास समय समय पर ये बदलता रहता है। उस जमा पर आरबीआई बैंकों को कोई भी ब्याज नहीं देता है, ये भी ध्यान रखने की बात है। तो ये कह रहा है, मान लीजिए आरबीआई ने आज कहा कि आपको चार दशमलव पाँच प्रतिशत सी आर आर रखना है, कैश रिजर्व रेशियो रखना है, ठीक है, फिर इसको कह दिया कि आपको 10% करना है, यानी कि बैंक के पास अगर मान ले कि 100 रुपये है और 100 रुपये का 4.5% रखना है, अब 100 रुपये का ही आरबीआई ने कह दिया कि 10% रखना है। स्वाभाविक सी बात है कि बैंक के ऋण देने की क्षमता में कमी आएगी और ऋण देने की क्षमता के साथ साथ बैंक की साख सृजन क्षमता कम होगी। साख सृजन क्षमता कम होगी तो यही कह रहा है नगद आरक्षित अनुपात में वृद्धि बैंकों के ऋण देने की क्षमता बढ़ा देती है, बढ़ा नहीं देती है, ये कम कर देती है। अच्छा, वृद्धिशील नगद आरक्षित अनुपात सख्त मौद्रिक नीति अपनाने का एक विकल्प है। यहाँ पर कहा गया है कि विकल्प है किसकी, तो सख्त मौद्रिक नीति के संदर्भ में कहा जा रहा है। अब सख्त मौद्रिक नीति क्या है ये आप लोगों को थोड़ी देर पहले बता दिया। अब वृद्धिशील नगद आरक्षित अनुपात क्या है ये समझ लीजिए, ये क्यों लाया गया और ये है क्या। दरअसल सरकार ने ये कहा कि 2000 के नोट हम जारी किए हैं और 2000 के नोट हम वापस लिए हैं, ले रहे हैं। नोटबंदी हुई, 2000 का नोट आया, अब 2000 का नोट सरकार ने वापस लिया। वापस लिया तो इसका मतलब ये हुआ कि जितना 2000 का नोट लोगों के पास है वो सभी बैंकों के पास आ गए और बैंकों के पास जमा राशि बढ़ गई, और जमा राशि बढ़ गई तो स्वाभाविक सी बात है, आप ऐसे भी कह सकते हैं कि net demand and time liability बढ़ गई। नेट डिमांड टाइम लाइबिलिटी एक आ, बड़ा कॉन्सेप्ट है, इतने कम शब्दों में कम आ, समय में नहीं बताया जा सकता। केवल इतना समझ लीजिए कि उनकी net demand and time liability, जैसे एक हज़ार रुपये उनके पास है तो एक हज़ार में से जो जमा रखना पड़ता है आरबीआई के पास। अब आरबीआई ने ये कह दिया कि भैया इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो के तहत आप लोगों को 10% मेरे पास जमा रखना होगा, क्योंकि जो 2000 के नोट लोगों से वापस लिया गया है वो बैंकों के पास गया है, तो बैंकों के पास जमा बढ़ गया है, लिक्विडिटी बढ़ गया है। अब इस समस्या का समाधान करने के लिए आरबीआई ने ऐसा कहा था, बाद में आरबीआई ने इसे वापस लेने की बात कह दी थी आईसीआरआर को। अब वही बात कह रहा है कि सख्त मौद्रिक नीति, स्वाभाविक सी बात है कि अगर ये बढ़ा रहा है तो बढ़ा रहा है तो जो इंक्रीमेंटल सीआरआर है वो सीआरआर के ही समान है। सख्त मौद्रिक नीति अपनाने का एक विकल्प है, बिल्कुल ठीक बात है। नगद आरक्षित अनुपात जमा का न्यूनतम प्रतिशत है जिसे बैंकों को अपने पास रखना पड़ता है, बिल्कुल बैंकों को अपने पास नहीं रखना पड़ता है। तो मैं ये मान करके चल रहा हूं कि जितनी बातें अभी तक मैंने बताया है उसके आधार पर आप लोग सही आंसर दे पा रहे होंगे, सही विकल्प का आप लोगों ने चुनाव कर दिया होगा। देखिए <clears throat> ये जो है बिल्कुल सही है। यहाँ पर नगद आरक्षित अनुपात में वृद्धि से बैंकों के ऋण देने की क्षमता बढ़ा देती है, ये कम करती है। वृद्धिशील नगद आरक्षित अनुपात वैधानिक तरलता अनुपात के समान होता है, ये भी बिल्कुल गलत है क्योंकि यह सी आर आर के समान ही होता है। ठीक है, चलिए इससे संबंधित जो बातें थी वो सारी बातें यहाँ पर लिखी गई हैं, वही बातें आप लोगों को जो मैंने बताया। ठीक है, <clears throat> इसकी आवश्यकता क्यों थी? तो तरलता में हुई वृद्धि को नियंत्रित करना, मुद्रास्फीति पर नियंत्रण स्थापित करना, आर्थिक संकट के समय बैंकों को सुरक्षा प्रदान करना, बैंक ऋण के संभावित खतरे से सुरक्षा प्रदान करना, बैंकों के ऋण देने की क्षमता में कमी करना। अगर जैसा कि मैंने कहा कि सौ रुपये बैंक के पास है, सौ रुपये में से ये कह दिया गया कि आपको कम से कम दस रुपये रखने होंगे, तो दस रुपये रखने पहले कहा गया था कि चार दशमलव पाँच रुपये आपको रखना है। अब जब वृद्धि हो गई तो स्वाभाविक सी बात है अब बैंक के पास पैसा कम बचा, लोगों को ऋण कम दे पाएगा, साख सृजन कम कर पाएगा, मुद्रास्फीति पर नियंत्रण स्थापित किया जा सकता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें, अगले प्रश्न को देखें। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, कंपनी केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र की उद्यम हो। दूसरा, भारतीय स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध हो। तीसरा, तीन वर्षों तक औसत वार्षिक टर्नओवर पच्चीस हजार करोड़ हो। ये कहा गया है किसी उद्यम को महारत्न का दर्जा देने के लिए प्राप्त करने की शर्तों में उपयुक्त में से शामिल नहीं है। आपसे ये पूछा गया है कि शामिल नहीं है, तो बताइए कंपनी केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र की उद्यम हो, और ये सारी बातें चूंकि सब इसमें सही है तो सब सही है, इसके आधार पर सही विकल्प कौन सा होगा। अब इसमें ये जान लीजिए कि किसी कंपनी को, सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी को महारत्न का दर्जा देने के लिए क्राइटेरिया क्या है। पहली बात यह है कि वह नवरत्न कंपनी होनी चाहिए। नवरत्न के साथ साथ यह भी कि वह स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध हो। तीन वर्षों तक उसकी जो वार्षिक, उसका जो वार्षिक टर्नओवर है वो पच्चीस कर, पच्चीस हज़ार करोड़ से के पच्चीस हज़ार करोड़ के आसपास होना चाहिए, मतलब इतना होना ही चाहिए। तीसरी बात है कि तीन वर्षों में जो उसका नेट वर्थ है वो कम से कम पंद्रह हज़ार करोड़ होना चाहिए। विश्व के अलग-अलग देशों में उसकी शाखाएं, मतलब कि उसकी उपस्थिति होनी चाहिए। इसके साथ साथ तीन वर्षों में जो उसका कुल लाभ है वो पाँच हज़ार करोड़ होना चाहिए, तब किसी सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी को महारत्न का दर्जा दिया जा सकता है। तो बताइए ये सारी बातें, ठीक है। तो इस हिसाब से इसमें से सही कौन सा होगा आप लोग भी एक बार कमेंट करके बताएं। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है सही नहीं है, तो सभी सही हैं और इसलिए डी ऑप्शन होगा कि कोई नहीं। आगे बढ़ें, अगले प्रश्न को देखें। ये सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, ठीक है, का सही वर्णन करता है? तो आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर भी आप कहते हैं, शुरुआती, मान लीजिए थोड़े समय के लिए ये कंपनी है, मैंने कंपनी खोला और इस कंपनी के संचालन के लिए सब कुछ कार्य करने के लिए, स्थापित करने के लिए मुझे 100 करोड़ चाहिए, ठीक है, तो 100 करोड़ चाहिए, मेरे पास कितने हैं? 50 करोड़। मेरे पास है नहीं, केवल बता रहा हूँ, है ना। <laughs> 50 करोड़ मेरे पास है। अब 50 करोड़ मुझे और चाहिए, तो 50 करोड़ के लिए मैंने शेयर जारी कर दिया, ठीक है, और शेयर जारी करके, मतलब शेयर या प्रतिभूति कह लीजिए, प्रतिभूति जारी कर दिया, एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके माध्यम से हम बाजार से ऋण एकत्र कर सकते हैं। अब शेयर जारी कर दिया, तो जो पहले कंपनी ने शेयर जारी किया इसको कहा जाता है इनिशियल पब्लिक ऑफर। अब यहाँ पर देखिए, इसके माध्यम से कंपनी को 50 करोड़ मिल गए और इस पर जो भी ब्याज देना हो, इक्विटी देना हो, जो कुछ भी करना हो वो करेगी कंपनी, लेकिन अभी उसको मिल गया है। तो कंपनी पहली बार जनता के समक्ष इक्विटी बेचने का प्रस्ताव करती है। बताइए, अब इसके हिसाब से जो मैंने आप लोगों को बताया, इसके हिसाब से सही क्या है? पहले में ही आपको आंसर मिल गया, इक्विटी, ठीक है, हिस्सेदारी की बात कर रहा है, ठीक, इक्विटी बेचने का प्रस्ताव करती है। अब दो तरह से होता है, या तो प्राथमिक बाजार या द्वितीयक बाजार। एक बार आपने कंपनी से खरीदा, आपको लग रहा है कि मैंने जो शेयर खरीदा है, जो इक्विटी खरीदा है, मुझे इसे बेच देना चाहिए, तो जब आप दूसरे किसी व्यक्ति को बेच रहे हैं तो वह द्वितीयक बाजार हो जाता है, और जब आपने इस जारीकर्ता से खरीदा है तो यानी कि वह प्राथमिक बाजार है, प्राथमिक स्तर पर, यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफर, ऐसे आप कह सकते हैं। सही विकल्प आपका कौन सा होगा? ये होगा। आगे बढ़ें, उससे संबंधित सारी बातें लिखी गई हैं। अगले प्रश्न को देखें, मेरा बिल मेरा अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन क्या कह रहा है? इसकी शुरुआत केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने की, ठीक है। इसका उद्देश्य उपभोक्ताओं की विक्रेता से बिल मांगने की प्रवृत्ति विकसित करना है। इसके लकी ड्रा का पात्रता, लकी ड्रॉ पात्रता के लिए जीएसटी इनवॉइस का न्यूनतम मूल्य दो सौ रुपये होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, आपसे पूछा गया है सही कौन सा है, तो ध्यान रखना है आपसे सही कथन पूछा है। <clears throat> इसमें से सभी तीन हैं। कौन? एक ये कहा गया कि भैया इनके द्वारा शुरू किया गया है, बिल्कुल सही बात है। उद्देश्य ये है कि उपभोक्ता जो भी सामान खरीद रहा है विक्रेता से बिल मांगेगा और इस पर इनाम रखा गया है कि अगर आप देते हैं तो लकी ड्रॉ पात्रता के लिए कहा गया है कि उसके माध्यम से कुछ आपको इनाम दिया जाएगा।
समथिंग दो करोड़ के आसपास है, तो दो सौ रुपये तक का बिल होना चाहिए, ये पूछा गया है। तो सही इसमें कौन सा होगा? तीनों ही होगा। ये सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं। ये pdf जैसा कि मैंने पहले भी कहा हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको पढ़ सकते हैं क्या-क्या बातें रही हैं। देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने इस पोर्टल को लॉन्च किया है। अब कौन सा पोर्टल है यहाँ पर देख लें, high price day ahead market and surplus power portal, इसके संदर्भ में पूछा जा रहा है। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने इस पोर्टल को लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य सीजन में चरम मांग के दौरान बिजली की उत्पादकता सुनिश्चित करना है। विद्युत वितरण कंपनियां पोर्टल पर अपने अधिशेष विद्युत विद्युत के आंकड़े दर्शा सकेंगी। अब आपसे पूछा गया है कि ये सही कौन सा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ, जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि कौन सा सही है। देखिए, इसमें से तीनों ही सही हैं। इसके लिए कहा गया है कि भैया जो पोर्टल लॉन्च किया गया है कि जो कंपनियों की डिमांड है वो बताएं, वहाँ पर बताएंगी, और जो अधिशेष है उसके बारे में अधिशेष विद्युत विद्युत के आंकड़े वहाँ पर दर्शा सकेंगी। जिनको आवश्यकता है उसके अकॉर्डिंग उनकी अर्थात विद्युत की आपूर्ति की पूर्ति हो सकती है, आपूर्ति सुनिश्चित की जा सकती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें, अगले प्रश्न को देखें। ये वही सारी बातें, ठीक है। महापत्तनों की कार्य प्रणाली पर तीन सौ बावनवीं रिपोर्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? ध्यान रखना है, आपसे पूछा गया है सही नहीं है। तो ये क्या कह रहा है कि भारतीय पत्तनों पर टर्न अराउंड समय में वृद्धि हुई है। अब ये आपको समझना है कि टर्न अराउंड समय क्या होता है। टर्न अराउंड का समय का मतलब ये है कि जो पोत वहाँ पर आ रहे हैं उस पर सामान लोड करना होता है, सामान को उतारना होता है, तो उसमें कुछ समय लगता है। ये पूछा जा रहा है कि टर्न अराउंड समय में वृद्धि हुई है। दरअसल जैसे जैसे कोई भी अर्थव्यवस्था विकास करेगी, टेक्नोलॉजी डेवलप होगा, स्वाभाविक सी बात है समय में वृद्धि नहीं कमी होगी। तो यहाँ पर पहला ही आपको दिखाई दे रहा है कि पहला ही गलत है, और इस तरह के प्रश्न में आप दो की बात कर ही नहीं सकते, तीन की बात कर ही नहीं सकते, जब तक कि यहाँ पर उस तरह का एलिमिनेशन मेथड का प्रयोग कर सकते हैं, जब तक कि उस तरह का स्टेटमेंट न दिया गया हो। तो सही कौन सा है? आ, मतलब इसके हिसाब से आपका ए सही है, ठीक है। अब इसके बारे में ध्यान रखेंगे। <clears throat> ये कहा गया है कि जो भारतीय पत्तन है, टर्न अराउंड जो समय पहले चौरानवे घंटे था 2013-14 में, वो घट घट करके बावन घंटे हो गया है 2023-24 में। स्वाभाविक सी बात है, आप इसको समझ सकते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि ये जो भारतीय पत्तन है या भारत में पत्तन है, महापत्तन, प्रमुख पत्तन और गौण पत्तन में इनको विभाजित किया जाता है। सारी बातें pdf के जरिए आप रिवाइज कर सकते हैं।
अगले प्रश्न को देखें, न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट कर, कह रहा है कि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने स्वदेशी कार टेस्टिंग प्रणाली शुरू की है। स्वदेशी कार टेस्टिंग प्रणाली, भारत में जो कार उत्पादित की जा रही हैं भारतीय कंपनियों के द्वारा, उनकी टेस्टिंग अर्थात सेफ्टी रेटिंग क्या है। अगर क्रैश होता है, कहीं दुर्घटना होती है, आमने सामने से टक्कर होती है, जैसे कि मेरा भी हुआ था, है ना, तो क्या वो कार सुरक्षित है? जैसे इस समय देखेंगे तो टाटा की जो कार हैं उनको फाइव स्टार रेटिंग मिली हुई है, ठीक है, मतलब ज़्यादा सुरक्षित सुरक्षित हैं कंपैरेटिवली आप कह सकते हैं। तो ये कह रहा है दूसरा, यह प्रणाली global new car assessment programme पर आधारित है, बिल्कुल ठीक बात है। इसके तहत सिर्फ दो परीक्षण, फ्रंट इम्पैक्ट और साइड इम्पैक्ट टेस्ट किए जाएंगे। ये सही आपसे पूछा गया है। तीन तरह से, मान लीजिए थोड़े समय के लिए, ठीक है, कि ये एक कार है, थोड़े समय के लिए चूहा लग रहा होगा लेकिन कोई बात नहीं, कार मान लीजिए, ठीक है, ये कार है, अब शायद कार लग रहा होगा। तो एक तो ये हो गया कि यहाँ से फ्रंट का टक्कर, एक हो गया कि साइड से टक्कर, साइड से, इस साइड से कोई गाड़ी या कुछ भी दुर्घटना हो, ग्रस्त हो सकता है। यहाँ पर कहा गया फ्रंट इम्पैक्ट, साइड इम्पैक्ट, और एक इम्पैक्ट और होता है जिसे पोल, साइड पोल इम्पैक्ट कहते हैं। यहाँ पर मान लीजिए ऐसा पोल है, इसमें टकरा गया तो साइड से क्या क्षति हो सकती है। तो तीन डायमेंशन से इसका परीक्षण किया जाता है, न कि दो डायमेंशन से। तो यहाँ पर पहला और दूसरा सही है, तीसरा आपका गलत है। इस हिसाब से कौन सा होगा, तो केवल दो, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही होगा, एक और दो, तीसरा यहाँ पर सही नहीं होगा। यहाँ पर देखिए जो कहा गया है कि तीन तरह के डायमेंशन से, ठीक है, आ, इससे संबंधित सारी बातें यहाँ पर दे दी गई है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने वाहनों के दुर, दुर्घटनाग्रस्त होने की स्थिति में सेफ्टी टेस्ट के लिए एक स्वदेशी स्टार रेटिंग प्रणाली शुरू किया है। आप स्टार रेटिंग देते हैं। <clears throat> कोई डिलीवरी बॉय भी आपके घर आता है, जो कोई भी सामान लेकर के आता है, तो जिस तरह से आप उसकी फैसिलिटी या उसकी सेवा से खुश होकर के स्टार रेटिंग देते हैं, वैसे ही सेफ्टी के संदर्भ में रेटिंग दिया जा रहा है, ठीक है। सारी बातें यहाँ पर हो चुकी हैं। ये देखिए तीन परीक्षण किए जाते हैं, front impact, side impact test और साइड पोल इम्पैक्ट टेस्ट। चूँकि उसमें दो कहा गया था इसलिए आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इससे संबंधित जितनी बातें थी उन सभी बातों को हम लोगों ने कवर किया। उम्मीद है आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर ये सेशन पसंद आता है तो आप लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं।
और अगर आपको लगता है कि पसंद नहीं आया तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। ठीक है, आज के सेशन में मेरे साथ इतना ही। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें और नोटिफिकेशन बेल को आप प्रेस करेंगे तो जो भी वीडियो लेटेस्ट वीडियो आएंगी उनका नोटिफिकेशन समय पर आपके पास पहुंच जाएगा और आप उस नोटिफिकेशन के माध्यम से उस वीडियो को देख सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। आज के सेशन में मेरे साथ इतना ही। अगली क्लास में मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, ढेर सारी शुभकामनाएं।